ये है हमें कब अप्लाई, क्या टाइम लिमिट है रजिस्ट्रेशन को अप्लाई करने के लिए। जैसे on the basis of the time limit for application for registration there are mainly three types of registration. पहला, एक तो हमारा वॉलेंटरी है, एक तो हमारा वॉलेंटरी है, दूसरा हमारा क्या है बेटा, सीटी सीटी, ठीक है, दूसरा हमारा नॉर्मल है जो सेक्शन 22 में 24 में आता है, और तीसरे हमारे आते हैं सीटीपी एंड एनआरटीपी। इसके बीच में डिफरेंस मैंने आगे बताया हुआ है, वो हम उस टाइम कवर करते हैं कि ये होता क्या है, ठीक है। बट मैंने इसको कवर किया हुआ है अच्छे तरीके से, ये क्या होता है इसके बारे में भी मैंने आपको हल्का सा ब्रीफ दिया हुआ है। सीटीपी मतलब कैजुअल टैक्स पेयर और एनआरटीपी मतलब नॉन रेजिडेंट टैक्स पेयर। ये दोनों मैंने आपको एग्जांपल पहले पास में इसके बारे में हमने अच्छे से बात करी है, इसके बारे में थोड़ी सी बात करी है, तो मैंने इसका डिफरेंस आपको आगे समझा दिया है, आप लोग पढ़ लेना एक बार। लेकिन वॉलंटरी के जो टाइम लिमिट जो होती है उसमें कोई टाइम लिमिट नहीं होती। आपका आज मन किया आप आज नंबर ले लो, जैसे मेरा आज मन किया मैं आज ही अप्लाई कर दूंगा कि हाँ on the GST portal I will go, जो भी रिक्वायर डॉक्यूमेंट्स है मैं अरेंज करूंगा और अपलोड कर दूंगा। तो वॉलंटरी में कोई टाइम लिमिट नहीं होती। लेकिन जो सेक्शन 22 और 24 की बात होती है वो कहता है कि जिस दिन आपकी टर्नओवर या फिर जिस दिन आप इंटरस्टेट सप्लाई करने लग गए उसके 30 दिन के अंदर आपको नंबर अप्लाई करना है। ध्यान से सुनना, मेरी टर्नओवर आज 20 लाख रुपए गई है, आज एग्जाम्पल लेते हैं, आज मेरी टर्नओवर 20 लाख से ज्यादा चली गई, आज से 30 दिन के अंदर अंदर मुझे नंबर अप्लाई करना है, आज से 30 दिन के अंदर अंदर। बट प्रैक्टिकली बेटा हम लोग क्या करते हैं मार्केट में, अगर मेरी टर्नओवर दिसंबर में 19 लाख की हो गई है, दिसंबर में 19 लाख की हो गई है, तो मैं क्या करूंगा, सेफर साइड उसी टाइम पे अप्लाई कर दूंगा, उसी टाइम पे अप्लाई कर दूंगा, ताकि जब तक 20 हो तब तक मेरे पास नंबर आ जाए, क्योंकि 3 महीने बचे हुए हैं, जनवरी फरवरी मार्च, 3 महीने में 1 लाख का बिजनेस तो मैं आराम से कर लूंगा, तो टर्नओवर मेरी क्रॉस हो जाएगी, डिपार्टमेंट बोलेगा आपने नहीं लिया, ठीक है। नो टाइम लिमिट, 30 दिन, और यहाँ पे क्या बोलता है, 5 डेज प्रायर, मतलब अगर मैं इवेंट करने के लिए गोवा में जा रहा हूं, मैंने आपको एग्जांपल दिया था मुंबई या गोवा का, कि अगर मैं वहां पे जा रहा हूं, बिजनेस कर रहा हूं, तो मुझे वहां का नंबर लेना पड़ता है, लेकिन मैं इवेंट करके वापस आ जाऊंगा तो मुझे वहां के नंबर की जरूरत नहीं है। गवर्नमेंट बोलती है कि आप नंबर ले लो, कैजुअल नंबर ले लो हमसे आप, लेकिन अब बात आती है कि कितने दिन पहले अप्लाई करना है, इवेंट से 5 दिन पहले।
ठीक है, इवेंट से फाइव डेज बिफोर। तो these are time limits कि आपको कब नंबर के लिए अप्लाई करना है, ठीक है। ये बेटा डिफरेंस है C T P and N R T P के अंदर कि दोनों में डिफरेंस क्या होता है कैजुअल टैक्स पेयर में और नॉन रेजिडेंट टैक्स पेयर में। कभी कभी एग्जाम्स में आ जाता है तो मैंने आपके लिए एक डिफरेंस टेबल दे दिया है, आप लोग इसको पढ़ सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, नॉर्मल अंडरस्टैंडेबल है ये। हम्म, अब बात आती है कि जो नंबर हमने ले तो लिया, अब हम उसको कैंसिल करना चाहते हैं या फिर सरेंडर करना चाहते हैं। दोनों में फ़र्क है, एक होता है सरेंडर करना, एक होता है कैंसिल होना। तो सरेंडर हम करते हैं, कैंसिल डिपार्टमेंट खुद करता है या suspension डिपार्टमेंट करता है। सरेंडर हम लोग करते हैं, ठीक है। तो फ़र्क दोनों में है। पहला सरेंडर कि मुझे अब नंबर की ज़रूरत नहीं है, मैं बिजनेस अपना बंद कर रहा हूँ, what ever the reason, मतलब this is one of one of the reason कि बिजनेस मैं बंद कर रहा हूँ, या फिर मैं इस आ, पहले मैं एलएलपी में काम कर रहा था या पार्टनरशिप में काम कर रहा था और मैं अपनी प्राइवेट लिमिटेड बना रहा हूँ, ठीक है, या फिर मेरी मैंने प्राइवेट लिमिटेड अपनी किसी के साथ मर्ज कर दी है। मैंने बताया था ना अमेलगमेशन डीमर्जर वाले केसेस में क्या कब होता है, जब रिप्लाई गवर्नमेंट से नोटिस ट्रिब्यूनल से जिस दिन लेटर आता है उस दिन की डेट से हम इसको हमें नया नंबर लेना पड़ता है, ठीक है। तो अब बात आती है कि सर Cancellation और suspension में होता क्या है। अब बेटा समझो, एग्जाम्पल दे देता हूँ कि जो सपोज जैसे एग्जाम्पल देता हूँ आपको समझाता हूँ थोड़ा सा। जैसे ये हमारी दिल्ली है, अब दिल्ली में कमिश्नर्स हैं, मतलब कमिश्नर बेटा सिर्फ पुलिस में नहीं होते, इनकम टैक्स में भी होते हैं, जीएसटी में भी होते हैं, कस्टम में भी होते हैं, ठीक है। <laughs> सो अपने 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 एरियाज के कमिश्नर हैं वो लोग, ठीक है बेटा। एक मिनट देना बेटा, पानी पी लूँ। हम्म सो कमिश्नर पुलिस में भी होते हैं, इनकम टैक्स में भी होते हैं, जीएसटी में भी होते हैं, ठीक है, कस्टम में भी होते हैं। तो सपोज करते हैं दिल्ली को तीन पार्ट्स में ब्रेक किया गया है बेटा, एग्जाम्पल समझना। जैसे हर एरिया का एक पुलिस स्टेशन होता है, जैसे हर एरिया का एक पुलिस स्टेशन होता है, सिमिलरली जीएसटी में भी ऐसे ही होता है, इनकम टैक्स में भी ऐसे ही होता है, ठीक है। जैसे दिल्ली को तीन कमिश्नरेट में डिवाइड किया गया है, वन टू थ्री। इसके अंदर बेटा रेंज होती है, सॉरी वार्ड होते हैं, और ये रेंज होती है आपकी उसके नीचे फर्दर। जैसे मैं एग्जांपल लूँ दिल्ली यूनिवर्सिटी के आसपास का, उस साइड उस साइड का लेता हूँ, मॉडल टाउन हो गया, आज़ादपुर हो गया आपका, दिल्ली कैंट हो गया, दिल्ली कैंट सॉरी, जो भी आगे एरियाज है, राजघाट का एरिया हो गया, ठीक है, उस साइड के एरिया की बात करें तो वहाँ पे फिर क्या होता है बेटा, एड्रेस के हिसाब से आपके वार्ड, एड्रेस के हिसाब से आपके वार्ड डिसाइडेड होते हैं कि ये जो एरिया है ये इस वार्ड में आता है, ये एरिया इस वार्ड में आता है, ये एरिया इस वार्ड में आता है। और उसके बाद रेंज आती है, रेंज में क्या होता है कि किस वार्ड के अंदर फर्दर उसको आगे डिवाइड कर दिया जाता है, ताकि एक कुछ लोगों की, जैसे सपोज करते हैं 200 जीएसटी नंबर जो होते हैं, सपोज करते हैं, एग्जांपल ले रहा हूँ, 200 जीएसटी नंबर एक रेंज का पर्सन देख रहा होता है, या फिर 1200 जीएसटी नंबर एक वार्ड का बंदा देख रहा होता है, एग्जाम्पल कि मतलब इस तरीके से चीजें डिवाइडेड होती हैं, ठीक है। तो अब क्या हुआ, यहाँ पे एक पर्सन था मिस्टर एक्स, जो प्रॉपर ऑफिसर था। प्रॉपर ऑफिसर कौन होता है, जैसे पुलिस में क्या होता है, head constable, constable, sub inspector, inspector, ये सब होते हैं। वैसे यहाँ पे जो इंस्पेक्टर होता है उसको हम बोलते हैं proper officer, PO, proper officer, ठीक है। प्रॉपर ऑफिसर ने देखा कि यहाँ पे एक जीएसटी नंबर काम कर रहा है, इधर एक जीएसटी नंबर काम कर रहा है, उस उस जीएसटी नंबर में कुछ गड़बड़ चल रही है। गड़बड़ क्या है, या तो वो टाइम से टैक्स पे नहीं कर रहा, या फिर वो रिटर्न रिटर्न ही फाइल नहीं कर रहा है, या फिर क्या होता है, ये लोग ना, ये लोग जो होते हैं आपके जीएसटी नंबर पे विजिट भी कर लेते हैं, आपके एड्रेस पे विजिट करते हैं, फिर देखते हैं कि सारा प्रोसेस सही से हो रहा है कि नहीं हो रहा है। अगर उनको लगता है कुछ गड़बड़ है तो वो आपके नंबर को suspension के लिए डाल सकते हैं, ठीक है, suspension के लिए बोल सकते हैं कि सर सस्पेंड कर लो, हम आपका नंबर सस्पेंड कर रहे हैं। तो उसका एक अलग प्रोसेस है कैसे उसको फाइट किया जाता है, फिर अपील फाइल की जाती है या फिर उसी को रिप्लाई किया जाता है। तो बेटा हमेशा ध्यान रखना, सस्पेंड ऐसे नहीं कर देता कोई भी। आपको एक एक जिंदगी में बात, एक मेरी बात ध्यान रखना, कोई भी कानून हो, कोई भी कानून, सिटीजन्स के पास एक रेमेडी हमेशा होती है। मतलब उस रेमेडी को बोलते हैं अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड। अंग्रेजी में अगर बोलूँ मैं तो बोलते हैं अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड। सुनवाई का मौका हर किसी को दिया जाता है। अगर आपने केस मूवीज में देखा होगा तो मूवीज में जज हमेशा पूछता है, जो कल्प्रिट होता है उससे ही पूछता है कि क्या तुम्हें अपनी सफाई में कुछ बोलना है। उसको पता चल चुका है कि ये गलत है, ये गलत गलत साबित हो चुका है, फिर भी जज उससे पूछता है कि क्या आपको अपनी सफाई में कुछ कहना है। This is what we call the beauty of our constitution. इसका मतलब हुआ कि उसको भी सुनवाई का मौका दिया जा रहा है जो गलत है। इसी को इंग्लिश में बोलते हैं अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड, ठीक है, सुनने का मौका दिया जाएगा।
हाँ बेटा, प्रॉपर ऑफिसर जीएसटी इंस्पेक्टर एक ही होता है, ठीक है। आ, हाँ, तो हम कहाँ थे कि हाँ, कि जो इंस्पेक्टर आया मेरे ऑफिस में देखने के लिए कि काम हो रहा है कि नहीं हो रहा है, तो उसको लगा कि सपोज करते हैं काम सही से नहीं हो रहा है, तो वो मुझे एक शो कॉज नोटिस देगा। क्या देगा? एस सी एन। बेटा सारी प्रैक्टिकल चीजें हैं, ध्यान रखना, ये मैं आपको किताबी ज्ञान नहीं दे रहा हूँ, सारी प्रैक्टिकल चीजें हैं, एग्जाम में चीजें लिखनी भी हैं, कि ये नहीं कि किताब में नहीं तो लिखना नहीं है, यही सब चीजें लिखनी है कि होता कैसे, प्रोसेस क्या होता है, प्रोसेस फ्लो क्या होता है, ठीक है। यही चीजें आपको दूसरों से अलग बनाती हैं, ठीक है। मैं आपको किताबी ज्ञान तो दे दूंगा, लेकिन आप जब अगर किसी से बात कर रहे होगे अपने कॉलेज में, एग्जाम में, किसी अपने फ्रेंड से, कहीं पे भी आप जॉब पे जाएंगे, आपको पता ही नहीं होगा होता क्या है, तो मतलब आपके पढ़ने का और मेरे पढ़ाने का कोई लॉजिक नहीं है, ठीक है। ये सारी प्रैक्टिकल चीजें बता रहा हूँ आपको। तो इंस्पेक्टर क्या करेगा, आपको एक नोटिस देगा, उसको हम बोलते हैं S C N, full form है इसकी शो कॉज नोटिस, हम इसको शॉर्ट फॉर्म में एस सी एन बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको हम शॉर्ट फॉर्म में? एस सी एन। कि जो इंस्पेक्टर है वो बोलेगा कि आप हमें बताइए हम आपका नंबर सस्पेंड या कैंसिल क्यों ना करें, या आप हमें बताइए। तो वो लिखित में आपको पेपर देगा, ये देगा नोटिस लिखित में, डॉक्यूमेंटेड, ताकि कोई आपको हैरेस ना कर पाए। और वो ये क्या होगा, आपके पास एक कॉपी होगी, आपको लगेगा ये तो गलत कर रहा है, अगर आप सही हो और वो गलत कर रहा है, आप इसको ना अपील में ले जा सकते हो कि ये देखो मुझे हैरेस किया जा रहा है, समझ रहे हो। अब हम किताबी ज्ञान पढ़ लेते हैं, क्या कहते हैं, the registration granted under GST may be cancelled by the proper officer. May be, shall नहीं है, मे बी किया जा सकता है, ठीक है। The various circumstances and the provisions जो हैं हमारे वो क्या कहते हैं वो हम देखते हैं। पहला, टाइप्स ऑफ Cancellation क्या होता है। On application filed by the registered person, जब मैंने सरेंडर के लिए एप्लीकेशन डाली तो प्रॉपर ऑफिसर ने मेरा नंबर कैंसिल कर दिया, ठीक है। तो ये राइट्स उसका अधिकार आ गया कि मैं जब सरेंडर के लिए एप्लीकेशन डालूंगा तो वो कैंसिल कर देगा, ठीक है, उसमें कोई दिक्कत ही नहीं है, ठीक है। अगला, on application filed by the legal heirs, जैसे सपोज कोई एक्स पर्सन काम कर रहा था, उसकी डेथ हो गई तो उसके लीगल हायर ने एप्लीकेशन फाइल कर दी, बिल्कुल, तो वहां पे भी वो कैंसिल कर सकता है।
अगला point, by proper officer on his own motion. Proper officer को, जो मैंने ये वाला एग्जांपल दिया, प्रॉपर ऑफिसर को लगा ये काम सही से नहीं कर रहा है, नंबर कैंसिल कर दो, लेकिन ये हमेशा अवेलेबल है, ठीक है। अब देखो यही चीजें जो होती है ना बेटा, ये किताबों में नहीं लिखी होती हैं, मतलब आपके सिलेबस में नहीं होती हैं, लॉ में तो लिखी हुई हैं लेकिन आपके सिलेबस में नहीं है, तो कैसे पता चलेगा आपको? ये तभी पता चलेगा जब आप, आपको उस तरीके से पढ़ाया जाएगा या बताया जाएगा कि हाँ ये प्रोसेस भी होता है, ठीक है। हम्म, Cancellation कब कब होता है? वही है कि बिजनेस जब बंद हो जाए, या फिर कॉन्स्टिट्यूशन चेंज हो जाए बिजनेस की, या फिर आ, या फिर उसको लग, जो टैक्सेबल पर्सन है उसको लग रहा है कि मेरा मेरी जो टर्नओवर है वो बीस लाख रुपए से कम आ चुकी है, तो तब भी कैंसिल अपना सरेंडर के लिए डाल सकता है, ठीक है बेटा। बिजनेस बंद हो गया, चेंज ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन हो गया, या मतलब जैसे जो मैंने हमने देखा था डीमर्जर वगैरह जो देखा था हमने, और एमलगमेशन, और आपकी टर्नओवर जो वॉलंटरी रजिस्ट्रेशन आपने लिया था, आपकी टर्नओवर कम ही है, दस लाख बारह लाख चल रही है, इंटरेस्ट सप्लाई नहीं हो रही है, तो भी आप सरेंडर के लिए बोल सकते हैं, मतलब आपका नंबर कैंसिल किया जा सकता है, ठीक है। suspension में क्या क्या चीज़ें आती हैं बेटा वो देख लेते हैं। suspension को एक बार स्किप करते हैं। हम्म, हम्म। अब बेटा सुओ मोटो का मतलब होता है अपनी मर्जी से। अगर सुओ मोटो का मतलब बताऊं हिंदी में, अच्छा दोबारा, proper officer on his own motion. Own motion का मतलब क्या हो गया बेटा, खुद की मर्जी से। डिपार्टमेंट को लग रहा है कि आप सही से काम नहीं कर रहे हो, ठीक है, कोई धांधली कर रहे हो आप, मतलब कुछ फ्रॉड वगैरह कर रहे हो और डिपार्टमेंट को पता चल गया है, तो वो अपनी मर्जी से आपका नंबर कैंसिल कर सकता है, ठीक है। लेकिन गवर्नमेंट ने उसके लिए भी प्रोविजन डाला हुआ है, जो ये है revocation of cancellation of registration, ठीक है, क्या आपका नंबर Cancellation का डाला गया, उस एप्लीकेशन को आप रिवोक भी कर सकते हैं, ठीक है, उसको आप रिवोक भी कर सकते हैं। हाँ जी बेटा, तो यहाँ पे हमारा पूरा रजिस्ट्रेशन का जो पार्ट है वो खत्म हो जाता है।